Congress और Rahul Gandhi का असली चेहरा धीरे धीरे सबके सामने आने लगा है। Rahul Gandhi सार्वजनिक रूप से बहुत ही शरीफ और सज्जन बनने का दिखावा करते हैं। Rahul Gandhi यात्रा पर निकले हुए हैं और नाम रखा गया है Bharat Jodo Nyay Yatra. Rahul Gandhi लगातार कह रहे हैं कि जी हम लोगों को न्याय देने के लिए निकले हैं, लेकिन वो अपने ही नेताओं के साथ न्याय नहीं कर पा रहे हैं। कांग्रेस के नेताओं को पार्टी के भीतर रखकर जलील किया जा रहा है और बॉडी सेम जैसे घिनौने अपराध भी किए जा रहे हैं। तो वहीं जो कांग्रेस लगातार तुष्टिकरण की राजनीति करती रही है और अपने आप को देश के मुसलमानों की हितैषी बताती रही है, उस कांग्रेस ने किस तरह से मुसलमानों का शोषण किया है, इस बात से भी अब पर्दाफाश होने लगा है। कांग्रेस ने किस तरह से मुसलमानों का पपलू काटा है, पिछले सत्तर सालों में आखिर कौन है कांग्रेस का वो नेता जिसने कांग्रेस की पूरी पोल पट्टी खोल कर रख दी है। बताते हैं आपको सब कुछ डिटेल में, तो बने रहिए खबर के साथ। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi ने पिछले साल भारत जोड़ो यात्रा की थी। उनकी यात्रा जब महाराष्ट्र के नांदेड़ पहुंची तब मुंबई युवा कांग्रेस के अध्यक्ष और कांग्रेस पार्टी के विधायक Zeeshan Siddique के साथ Rahul Gandhi के नजदीकी नेताओं ने बदतमीजी की। Zeeshan Siddique ने आरोप लगाया कि उन्हें Rahul Gandhi से नहीं मिलने दिया गया। यही नहीं, उनकी बॉडी शेमिंग करते हुए कांग्रेसी नेताओं ने कहा कि अगर उन्हें Rahul Gandhi के साथ सड़क पर चलना है और उनसे मिलना है तो वो पहले अपना वजन दस किलो घटाएं। उन्होंने इस दौरान पार्टी में खुद के साथ धर्म के आधार पर भेदभाव के आरोप भी लगाए। उन्होंने कहा कि क्या मुस्लिम होना गुनाह है। जीशान ने कहा कि कांग्रेस पार्टी में मुस्लिमों के साथ सबसे ज्यादा भेदभाव होता है। Zeeshan Siddique ने Rahul Gandhi के आसपास मौजूद नेताओं को भ्रष्ट करार दिया है और कहा कि इन लोगों को Rahul के करीबियों ने इस बात की सुपारी ले रखी है कि कांग्रेस पार्टी को जल्द से जल्द खत्म करना है। कांग्रेस विधायक Zeeshan Siddique ने कहा कि मैं नांदेड़ में Rahul Gandhi के साथ उनकी न्याय यात्रा से जुड़ा, लेकिन Rahul Gandhi के करीबियों ने मुझे Rahul Gandhi से नहीं मिलने दिया। ये बताने पर भी कि मैं कांग्रेस का विधायक हूं। यही नहीं, उन्होंने मेरा शरीर पर घटिया बयानबाजी करते हुए कहा कि अगर Rahul Gandhi से मिलना है तो पहले जा और अपना वजन दस किलो घटा। Zeeshan Siddique ने कहा कि मेरे साथ जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा में हुआ है, Rahul Gandhi जी चलो अच्छे नेता हैं, अपना काम कर रहे हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे जी मेरे पिता समान हैं, वो इतने वरिष्ठ नेता हैं फिर भी उनके साथ बंधे हुए हैं, वो कभी-कभी कुछ चीजें नहीं कर पा रहे हैं। Rahul Gandhi जी की जो टीम है उनके आसपास, वो तो जितना पार्टी को खत्म करते जा रहे हैं, ऐसा लगता है कि उन्होंने सामने वाली पार्टी से सुपारी ले रखी है कांग्रेस को खत्म करने की। जीशान ने आगे कहा कि मुझे तो भारत जोड़ो यात्रा के दौरान जब मैं Rahul Gandhi के साथ चलने की कोशिश कर रहा था तो मुझे हटाया गया। Rahul Gandhi के करीबी व्यक्ति ने तो यहां तक कह दिया कि पहले चल दस किलो वेट कम कर, फिर Rahul जी से मिलाऊंगा। Rahul जी की टीम जो है वो इतनी करप्ट है कि क्या कहूं। Rahul जी के करीबी लोग बेहद रूड हैं। दर्शकों, यह कोई पहली बार नहीं है जब Rahul Gandhi और उनकी टीम पर इस तरह के आरोप लगे हैं। अगर Rahul इसी तरह से नेताओं को बेइज्जत करते रहे तो एक दिन पार्टी में चमचे ही बच जाएंगे, नेता नहीं। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।